स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पर, जहां हम आपको आज बताएंगे शुक्र ग्रह के बारे में शुक्र ग्रह का बारा भावों में परभाव और उसके लिए क्या उपाय किये जा सकते हैं शुक्र ग्रह को संदर्रे का, प्रेम का, भौतिक सुक्स्विधाओं का कारक माना गया लेकिन जब ये बारा भावों में अलग अलग भाव में स्थित होता है तो हर एक भाव में एक अलग ही परिणाम देता है अगर शुक्र आपके लगन में है, अर्थात पहले भाव में है, तो ऐसा व्यक्ति देखने में बहुत ही सुन्दर, बहुत ही आकर्शक होता है। कलातमक्ता इसके अंदर बहुत अधिक मात्रा में होते हैं, यानि कि इनका दिमाग, इनका भुझान, जो है आर्टिस्टिक चीजों के अंदर बहुत जादा जाता है। साथ ही साथ हर प्रकार के सुखों को भोगना चाता है, लेकिन कभी कबार लगन में शुक्र होने से व्यक्ति के अंदर एहम अंकार की भावना अधिका जाती है। अगर आपके भी कुली में शुक्र पहले भाव में हैं, तो इसके लिए आप कुछ उपाई कर सकते हैं। जैसे शुक्रवार के दिन आप सफेद बस्तर पहनिए, गरीब महिलाओं को सफेद मिठाई खिलाएं और शुक्र यंत्र की स्थापना करके प्रती दिन उसकी नियमित रूप से पूजा करें। देखिए अगर आपका शुक्र अगर नेगेटिव होगा तो वहाँ पॉजिटिव होना शुरू हो जाएगा। जिस किसी के भी प्रतम भाव में शुक्र हो तो वह इन उपायों को जरूर करें। दूसरा भाव रिप्रेजन करता है हमारे परिवार को, हमारे धन को, हमारी वाणी को। अगर शुक्र यहां बैट जाएं तो इन सब चीजों पे चकाचोंद लग जाती है। अगर शुब पर भाव दें तो परिवार में भी सारे एश्वर्रे प्राप्त होते हैं। लेकिन अगर शुक्र दूसरे भाव में बैठे वे हैं और अशुब पर भाव में हैं पाप कत्री ग्रहों की श्रेणी में आ रहे हैं तो आपको भी कुछ उपाई करने चाहिए। अगर शुक्र आपके दूसरे भाव में हैं तो आपको करना क्या है? चांदी के बरतन में पानी पी तो तीसरा भाव हमारे दिखाता है हमारी महनत को, हमारे चोटे भाई भहन को तीसरे भाव में शुकर है तो ऐसा जातक यातरा प्रिये होता है लेकिन ऐसे जातक को अपने लक्षों पर ध्यान केंदृत करने की बहुत जरूरत होती है उसके लिए आपको करना क्या है? आपको करना है शुकरवार के दिन खुश्बू वाले सुगंधित फूलों का दान करें, गाएं को हरी घास खिलाएं और खुद मीठा और सफेद भोजन का सेवन करें. चोथा भाव, शुकर अगर आपके चोथे भाव में हैं, चोथा भाव सुक स्वीधाओं को दिखाता है, यहाँ पर शुकर अगर बैठता है और अपने शुक परभावों को दिखाता है तो आपके घर में सभी सुक स्वीधाओं के साधन होंगे, उन सुक स्वीधाओं को आप लेकिन अगर अशुक्र भाव में है तो आप उन सब चीजों से वंचित हो जाएंगे जिन चीजों से आपको सुखों की अनुभूति होती है अगर ऐसा है चोथे भाव में शुक्र है तो आपको करना क्या है आप अपने ही घर में सफेद रंगों के फूलों को उगाएं अगर शुक्र यहां पर आपको करना क्या है शुक्र वार के दिन आप ब्रत करें सफेद चंदन का तिलक लगाएं शुक्र जो है हमारी सेक्षूल लाइफ को दिखाते हैं और चटा भाव हमारे रोग के भाव को दिखाता है तो हो सकता है कि यहाँ पर अगर शुक्र बैठें और आपको इस तरह की कोई जो sexual related problems होती है वो यहाँ पर दे सकते हैं उसके लिए आपको करना क्या है? आपको remedy करनी है शुक्र से related चीजों की जितना हो सगे इत्र का इस्तामाल करें गाए को हरा चारा खिलाएं सात्वे भाव का शुक्र आपको आपके پार्टनर के प्रती बहुत ही आकर्शित बनाता है आपका पार्टनर भी बहुत attractive होता है दीखने में सुमे ग्रह है तो आपके पार्टनर जो हैं दिखने में बहुत ही सौफ्ट होते हैं सेवेंध हाउज में अगर वीनस है तो आप अपने विभाहिक जीवन का सुख मै तरीके से आनंद लेते हैं साथ में भाव में अगर शुक्र है तो शुक्र से रिलेटिड सभी चीजों का जो अभी तक मैंने आपको बताई है इसमें से कोई भी आप एक रेमेडी कर सकते हैं अपने घर में सुगंदे फूल हुगा सकते हैं सफेद मिठाई खाएं और सफेद चीजों का उपयोग करें आपका शुक्र और स्ट्रॉंग होगा और आपके साथ में भाव में अगर शुक्र है तो आप सफेद बस्तर पहने अगर आपके आठवे भाव में शुक्र है तो आप सबसे अच्छा उपाए है अगर आठवे भाव में शुक्र बैठा है उसे मजबूत करने के लिए उसे ठीक करने के लिए आप गाएं को मीठा भूजन खिलाएं सफेद कुश्पों का दान करें और घर में अपने सुगंधित धूप लगाएं नाइंथ हाउज में अगर शुक्र है तो आप अपनी अध्यात्मिकता की ओट बहुत आगे बढ़ते हैं आपको अपने जीवन में गुरूं का पूरा-पूरा साथ मिल जाता है अगर आपके भी नवे भाव में गुरू है तो आप लक्षमी विष्णू की पूजा करें शुक्रवार के दिन ब्रहामनों को सफेद रंग की मिठाई जरूर जरूर दान में दें इससे आपके अध्यात्मिक रास्ते और अधिक खुलेंगे और आपके जीवन में सुख और शांती बहुत अ आईने रहती हैं ऐसे लोग फैशन कला से रिलेटर कोई भी बिजनस कर सकते हैं और ऐसी जॉब कर सकते हैं जो की इन वेवसायों से जुड़ी हो तो इन में इने बहुत ही ग्रोथ मिलती है ऐसे जाकर अगर आपके भी दस्वे भाव में शुक्र है तो आपको करना क्या है आ अगर आपको सके चांदी का दान दे सकते हैं तो वो बहुत ही उत्तम रहेगा अगर नहीं तो किसी भी सपेद मिठाई का सपेद फूलों का सपेद बस्तरों का किसी भी चीज़ का दान दे अगर आप उसका दान देते हैं तो आपके जीवन में आपका करियर बहुत अच्छ तो उसे धारण कीजिए, इससे आपके लाभों में बहुत अधिक बड़ोतरी हो जाएगी, बारवे भाव में शुक्र, यहाँ पे शुक्र आपको अत्याधिक बोग बिलास का प्रिये बना देता है, अत्याधिक खर्चे कराता है, तो इन सब चीजों को रोकने के लिए ताकि खर्चे आपकी सीमाओं में रहें, इन सब को करने के लिए आपको करना क्या है, अपने सामर्थ के अनुसार, शुक्रवार से रिलेटिट चीजों का दान दे, और हो सके तो शुक्रवार के दिन भगवान शेप की पूझा जरूर करें, शुक्र ग्रह हमारे जीवन में विभ अपना कर आप अपने शुक्र को सकरात्मक बना सकते हैं और जीवन के विभिन पहलों पर सफलता हासिल कर से अगर हमारी आज की वीडियो आपको उप्योगी लगी हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा कि आपकी कुंडली में शुक्र कौन से भाव में स्थित है और आपने उसके लिए कौन सा उपाय अपनाया है और उस उपाय से आपको कितना फरक पड़ा धन्यवाद आपके जीवन में शुक्र का शुक पर भाव हो